नमस्कार दोस्तों, जब कोई रास्ता, समाधान नजर नहीं आए और लगे, सब खत्म होने वाला है तब जोर से कहिए जैश्री कृष्ण सारे रास्ते खुल जाएंगे। से चीटी की तरह महसूस होने वाली परेशानी हमारे नजदी काते आते हाथी के जैसा रूप धारंग कर लेती है और हम उसकी विशालता और भयावेता के आगे समरपन कर परिस्थितियों को अपने उपर हावी हो जाने देते हैं। वो परिस्थिती हमारे पूरे वजूद को ह हमें हताशा, निराशा के भावर में उल्जा जाती है। एक एक शन पहार सा प्रतीत होता है और हम में से जदातर लोग आशा की कोई किरन ना देख पाने के कारण हताश होकर परिस्थिती के आगे हतियार डाल देते हैं। अगर आप किसी अंजान, निर्जन रेगिस्तान मे फंस जाए तो उससे निकलने का एक ही उपए है, बस चलते रहें। अगर आप नदी के बीच जाकर हाथ पैर नहीं चलाएंगे तो निश्चेती दूब जाएंगे। जीवन में कभी ऐसा क्षन भी आता है, जब लगता है कि बस अब कुछ भी बाकी नहीं है, ऐसी परिस्थ इसे अपने गले में डाल लू और जिन्दगी में कभी ऐसी परिस्थिती आये कि जब तुम्हें लगे कि बस अब तो सब खत्म होने वाला है, परेशानी के भावर में अपने को फसा पाओ, कोई प्रकाश की किरन नजर ना आ रही हो, हर तरफ निराशा और हताशा हो तब त ताबीज को खोल कर इसमें रखे कागस को पढ़ना, उससे पहले नहीं, राजा ने वह ताबीज अपने गले में पहन लिया, एक बार राजा अपने सैनिकों के साथ शिकार करने घने जंगल में गया, एक शेर का पीछा करते करते राजा अपने सैनिकों से अलग हो गया और दुश्मन राजा की सीमा में प्रवेश कर गया, घना जंगल और सांच का समय, तभी कुछ दुश्मन सैनिकों के घोडों की टापों की आवाज राजा को आई और उसने भी अपने घोडे को एड लगाए, राजा आगे आगे दुश्मन सैनिक पीछे-पीछे, बहुत दूर त दुश्मन के घोडों के पैरों की आवाज धीरे-धीरे पास आने लगी, दुश्मनों से घीरे हुए अकेले राजा को अपना अंतनजर आने लगा, उसे लगा कि बस कुछी क्षणों में दुश्मन उसे पकड़कर मौत के घाट उतार देंगे, वो जिन्दगी से निराश ह ही गया था, कि उसका हाथ अपने ताबीज पर गया और उसे साधू की बात याद आ गई, उसने तुरंट ताबीज को खोल कर कागस को बाहर निकाला और पढ़ा, उस परची पर लिखा था कि ये भी कट जाएगा, राजा को अचानक ही जैसे घोर अंधकार में एक ज्योती क हो, अपने प्रभू और अपने पर विश्वासरक उसने स्वयम से कहा कि हाँ, ये भी कट जाएगा, और हुआ भी यही, दुश्मन के घोरों के पैरों की आवाज पास आते आते दूर जाने लगी, कुछ समय बाद वहाँ शांती छा गई, राजा रात में गुफा से निकला और किसी तरह अपने राजे में वापस आ गया, ये सिर्फ किसी राजा की कहानी नहीं है, ये हम सब की कहानी है, हम सभी परिस्थिति, काम, नाव के दवाव में इतने जकर जाते हैं कि हमें कुछ सूचता ही नहीं, हमारा डर हम पर हावी होने लगता है, कोई रास्ता, समाध सिती से उबरने की शक्ती अपने अंदर महसूस करेंगे. आप सभी को हमारी यह वीडियो कैसी लगी कमेंट में जरूर बताए, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, ऐसी नई मोटिवेशनल धार्मिक वीडियो आप सभी के ल ये लाते रहेंगे धन्यवाग.